नमस्कार दोस्तों, technical Motivation Mantra में आपका स्वागत है। आज हम आपको सोलर पैनल के बारे में बताएंगे, इसका installation कैसे करते हैं, बैटरी के कनेक्शन करते हैं, पूरी लाइन के कनेक्शन कैसे करते हैं, इस पर हम क्या-क्या चीज़ चलाते हैं, पूरी डिटेल आपको हम बताएंगे। दोस्तों, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन की घंटी भी दबा दें, जिससे आने वाला नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। आओ अब हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, ये हमारा 350 वाट का एक सौर पैनल है। हमें इसको किसी एक फ्रेम में फिट करना है और इसकी डायरेक्शन हमें उधर ऐसे रखनी है जिधर से रोशनी आती है, जिधर सूर्य की सीधी लाइट पड़ती है, जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा वोल्टेज मिल जाए। और हम इसको किसी ईंट के सहारे, किसी पत्थर के सहारे भी रख सकते हैं। हम सीरीज में, पैरेलल में 3-4 पैनल जोड़कर ज़्यादा वोल्टेज बना सकते हैं। और ये देखिए, इसका पीछे बॉक्स है, इसमें से दो वायर निकाल के सबको हम पैरेलल में जोड़ लेते हैं, जिससे करंट ज़्यादा हैवी हो जाता है। इस टाइप से हम इन्वर्टर तक इसकी वायर ले जाते हैं और इन्वर्टर के बाद अपनी जो भी एसी की वायर है अपने घर की सप्लाई में इसको लगा देते हैं। इस प्रकार से हम अपने कोई भी इंस्ट्रूमेंट, बिजली के इंस्ट्रूमेंट हैं, एसी है, फ्रिज है, कूलर है, पूरा चला सकते हैं। हमें इन्वर्टर टू के वी का लेना है। टू के वी के इन्वर्टर को हमें बैटरी से चलाना है। इस तरह से हम अपना पूरा एसी चला सकते हैं। जो हमारे उपकरण होंगे वो सोलर पैनल वाले अलग से आते हैं, वो मार्केट में अलग से मिलेंगे। तो दोस्तों, अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन की घंटी भी दबा दें। देखिए, इस टाइप से हम अपने मोबाइल, कंप्यूटर, बैटरी और इस तरह से और अन्य उपकरण हम सोलर पैनल से चार्ज कर लेते हैं और बाद में चला लेते हैं जब लाइट हमारी चली जाती है। और आप डायरेक्ट कुछ भी इस पर चला सकते हैं। बस आपको एक सावधानी रखनी है कि इसको अच्छी तरह से टाइट कर दे, कभी उसको कोई जानवर या बंदर वगैरह उठाकर फेंक दे या तोड़ दे। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद। इस टाइप से आप सोलर पैनल का installation कर सकते हैं।
तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।